नमस्ते फ्रेंड्स तो आज बनाएंगे हम instant nasta की रेसिपी। तो इसके लिए हमने एक कटोरी यहाँ पे सूजी ली है, बारीक वाली सूजी। और जिस कटोरे से हमने सूजी ली है उसी कटोरे से हमें यहाँ पे दही लेना है। दही और सूजी को अच्छे से मिलाएंगे। जब भी आपको कुछ इंस्टेंट बनाना हो, कुछ चटपटा सा खाना हो, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी और बढ़िया बनती है। तो इसमें हम डालेंगे दो चम्मच यहाँ पे चावल का आटा। चावल का आटा और सूजी से इस नाश्ते को बनाइए, पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा, इतना टेस्टी नाश्ता बनता है। तो टेस्ट के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे और छोटा एक चम्मच के करीब जीरा। इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो पानी आप थोड़ा थोड़ा डालिए, एकदम से पानी नहीं डालना है। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं और बाद में इसमें पानी बढ़ा सकते हैं। इसके साथ बनने वाली जो चटनी है ना, उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। दोनों को कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है। तो आप रेसिपी को पूरा देखिए, आपको चटनी की रेसिपी इसी में मिल जाएगी। तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और डाला है और पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिलाएंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। देखिए इतनी हमें इसकी गाढ़ी और ना ही पतली ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है। तो इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद आप इसे चेक कर सकते हैं। या आपको बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लगे तो आप इसमें पानी डालकर इसको एडजस्ट करेंगे। तो थोड़ा सा पानी मैंने इसके ऊपर और डाला है। पानी डालकर हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे, ज़्यादा हमें यहाँ पे फेंटना नहीं है। तो अब हम इसमें डालेंगे सोडा, बेकिंग सोडा हमने इसमें डाला है छोटा चम्मच। तो छोटा चम्मच यानी कि दो चुटकी से तीन चुटकी के करीब, एकदम ही कम डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए अब हम इसके बनाएंगे नाश्ता। तो तवे पर मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है। तो ये नॉनस्टिक तवा है तो थोड़े से तेल से भी काम चल जाएगा। तो देखिए इस पर हमने एक चम्मच के करीब बैटर डाला है और इसको ज़्यादा स्प्रेड नहीं करना है, थोड़ा सा स्प्रेड करिए क्योंकि हमें इसको ज़्यादा ना ही पतला बनाना है, थोड़ी सी थिक ही इसको रखना है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितनी बढ़िया जाली आ गई है और नीचे से देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी सारे नाश्ते यहाँ पर बनकर तैयार करेंगे। लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, कोई ज़्यादा तो कहीं कम, तो इसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहती हूँ। तो देखिए ये इसको हम अच्छे से बनाएंगे। आप रेसिपी पे ध्यान दीजिए, वो बढ़िया है और एक बार ज़रूर बनाइए। तो इसके साथ जो चटनी बनाएंगे आप उसे बनाते हैं। तो तेल डाला है, तेल में थोड़ा सा जीरा डालेंगे एक चम्मच के करीब, एक चम्मच के करीब धनिया और दो बड़े प्याज मैंने यहाँ पे कट कर लिए, दो बड़े टमाटर, तीन हरी मिर्च और यहाँ पे रोस्टेड चना दाल। इन सबको हम अच्छे से यहाँ पे भून लेंगे, यानी कि हमें इसको अच्छे से पकाना है। ये चटनी आप डोसा, इडली, समोसा किसी के भी साथ सर्व करेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगी।
और देखिए इसमें हमने आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और छोटा एक चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है। हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है, तो इसके हिसाब से आप लाल मिर्च का पाउडर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। टेस्ट के अनुसार हमने इसमें नमक डाला है और इसमें हमने हींग डाला है। तो इन सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। इस चटनी को आप रोटी पराठा के साथ भी बनाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगी। एक बार इस चटनी को ज़रूर बनाइए। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसमें हमने गुड़ डाला है, इमली डाली है और तीन से चार लहसुन की कलियां और काला नमक डाला है थोड़ा सा। अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए चटनी कितनी बढ़िया बनकर तैयार है। तो इसको हमने सर्व किया है इस चटनी, टोमेटो केचप। और यहाँ पे हमारा नाश्ता देखिए कितना बढ़िया हो गया है और जाली और इसका कलर और इसका सॉफ्टनेस देख सकते हैं आप। तो कैसे लगी आपको आज की instant nasta की रेसिपी? अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए और बनाने के बाद ज़रूर बताइए कि कैसा बना था। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।